Welcome back दोस्तों, आज मैं आपके सामने रिसेंटली तमिल लैंग्वेज में रिलीज हुई एक फन एंटरटेनमेंट मूवी को लेकर आया हूँ। इसका नाम है raghu thatha, जिसमें कीर्ति सुरेश लीडिंग रोल पर है। तो अब चले फटाफट से मूवी की कहानी को स्टार्ट कर लेते हैं। उससे पहले लुटा दो प्यार, फॉलो ऑन इंस्टाग्राम। कहानी की शुरुआत में ही तमिलनाडु के एक छोटे से गांव को दिखाया जाता है। एक्चुअली इस मूवी की कहानी ओल्ड टाइमलाइन में चलती है, जबकि चेन्नई का नाम मद्रास हुआ करता था। खैर इसी गांव में कयल और उसकी फैमिली अपनी जिंदगी गुजारते रहते हैं। कयल के दादाजी का नाम ही होता है रघु। कयल का दादा कयल से बहुत प्यार करते रहता है। एक दिन कयल की माँ कयल के पास आकर कहने लगती है कि तुम्हारे मामा ने तुम्हारे लिए मद्रास में एक बहुत ही अच्छा रिश्ता ढूंढ निकाला है, बहुत बड़ा खानदान है, तुमको काम करने की कोई जरूरत ही नहीं, रानी बनकर रहोगी वहाँ पर। लेकिन कयल को अभी से शादी करने का मन नहीं होता, हमेशा अपने घर वालों को मना करती रहती है। कयल की माँ गुस्से में आकर कयल से कहने लगती है कि तुम्हारी वजह से ही तुम्हारा भाई बिना शादी के घूम रहा है, घर में तुम अकेली नहीं हो, तुम्हारा भाई भी है, तुम्हारे बाद उसकी भी तो शादी करनी होगी। कयल कहने लगती है कि माँ तुम शंकर भैया की फिक्र मत करो, किसी ना किसी दिन एक लड़की को आपके सामने लाकर खड़ा कर देगा। कयल की माँ कयल के दादाजी से कहने लगती है, सुना ससुर जी, ये लड़की क्या कह रही है? लड़की की शादी से पहले क्या कोई लड़के की शादी करता है? गांव वाले हमारे बारे में क्या सोचेंगे? उसी वक्त कयल का फादर भी अपने घर वापस आकर कयल को मनाने की कोशिश करने लगता है। उसी वक्त कयल का बड़ा भाई शंकर एक लड़की से शादी करके अपने घर लाता है। यह देखकर सारे फैमिली वाले शौक में रह जाते हैं। कयल का फादर शंकर से कहने लगता है, अरे शादी करने से पहले एक बात हमको बता देते, अगर पहले बताते तो मैं उस लड़की के घर पर जाकर बड़े लोगों से बात करता। शंकर कहने लगता है कि पापा इनके घर में कुछ प्रॉब्लम हुई थी, इसीलिए हम दोनों ने शादी कर लिया। कयल भी अपने भाई की ही सपोर्ट करने लगती है कि पापा कोई बात नहीं, कल सुबह आप भाभी के घर पर जाकर उनके बड़े लोगों से बात करो, दोबारा हम धूमधाम से शादी करेंगे। कयल का फादर कहने लगता है, ठीक है, मैं इस लड़की के माँ बाप के पास जाकर बात करूंगा, लेकिन तुमको भी शादी करनी होगी। कयल यही कहने लगती है कि नहीं पापा, मुझे अभी शादी नहीं करनी। कयल का फादर धमकाने लगता है, अगर तुमने ये शादी नहीं की तो मैं मर जाऊंगा कहीं पर जाकर। लेकिन कयल अपने फादर की बातों को लाइटली लेने लगती है। खैर दूसरे दिन जब कयल बस स्टॉप पर बस का इंतजार करती रहती है तो कयल के पास इसका फ्रेंड सेल्वन आता है। कयल पूछने लगती है कि आपने मेरी दी हुई किताब पढ़ी? सेल्वन उस किताब की बहुत तारीफ करते हुए कयल को लौटाने लगता है और उसी तरह इस किताब के आखिरी पन्ने में एक पेपर को भी रखा होता है। कयल से कहने लगता है कि आप इस लेटर को पढ़िए। इस पेपर में सेल्वन ने ये लिखा होता है कि आपने इस किताब को बहुत ही बेहतरीन तरीके से लिखा है, आप एक बहुत ही अच्छे राइटर बन सकते हो। यहाँ पर बात यह है कि कयल अपनी किताबें एक लड़के के नाम पर लिखते हुए पब्लिश करती रहती है। मतलब कयल ये सोच रही होती है कि अगर लोगों को ये बात पता चलेगी कि इस किताब को एक लड़के ने लिखा तो कोई भी इस किताब को नहीं पढ़ेगा, इसलिए एक मेल नाम से लिख रही होती है। कयल की सारी किताबें औरतों की बेसिस पर ही होती है। खैर सलवन कयल से पूछने लगता है कि आप कब शादी करोगे? कयल कहने लगती है कि आप तो मेरे से भी बड़े हो, आपने क्यों शादी नहीं की अब तक? सेल्वन कहने लगता है, अरे मेरी बातों को गलत मत समझिए, मतलब सोसाइटी में यही चलता है ना कि पहले लड़की की शादी होती है। कयल एक बैंक में काम करती रहती है और इसी तरह सेल्वन किसी करंट ऑफिस में काम करता रहता है। बैंक मैनेजर बोर्ड के ऊपर word of the day Hindi में लिखने लगता है। ये देखकर कयल अपने मैनेजर को ही डांटने लगती है कि आपने हिंदी में क्यों लिखा, तमिल में लिखते तो क्या जाता आपका। मैनेजर कहने लगता है कि आजकल सारे बैंक्स नेशनलाइज होते जा रहे हैं, बैंक के भी कुछ रूल्स है कयल जी, मैं बस रूल्स को फॉलो कर रहा हूँ। खैर बाद में कयल के बगल में बैठने वाली अलिवेलु नाम की एक औरत कयल से इसके भाई के बारे में पूछने लगती है कि मैंने सुना है कि तुम्हारे भाई ने शादी कर ली किसी लड़की के साथ, तुम कब कर रही हो शादी? यह सुनने के बाद कयल अलिवेलु पर भी गुस्सा करने लगती है। थोड़ी देर के बाद इसी बैंक में काम करने वाला प्यून अलिवेलु के पास आकर कयल के बारे में पूछने लगता है कि कयल मैडम को हिंदी से इतना क्यों नफरत है। ये प्यून हिंदी वाला बंदा होता है। अलिवेलु इस प्यून को कुछ इंसिडेंट्स सुनाने लगती है। कुछ सालों पहले जब कयल एनसीसी की ट्रेनिंग ले रही थी तो कोचिंग देने वाला बंदा हिंदी में बात करने लगता है। ऑफकोर्स वो सारे हिंदी में ही वर्ड्स होते हैं ना, बाएं मुड़ दाएं मुड़। तो कयल कहने लगती है, सर मुझे हिंदी समझ में नहीं आता, आप तमिल में बोलिए। ये बंदा कहने लगता है यहाँ पर हिंदी ही चलती है। कयल कहने लगती है तो फिर आपकी टोपी आप ही रख लो। इस तरह से एनसी से निकल जाती है। कुछ सालों के बाद रंगनाथन नाम का एक बंदा इस गांव पर आकर यहाँ के लोगों को हिंदी सिखाने की कोशिश करने लगता है, लेकिन कयल, इसका दादा और सारे गांव वाले आंदोलन करने लगते हैं, क्या हम लोगों को हिंदी सीखनी नहीं है? इस गांव में पावर सप्लाई ही ढंग से नहीं है तो हिंदी सिखाने के लिए मास्टर जी को भेजे, ऐसा नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। इस तरह से रंगा को वहां से भगा देते हैं। खैर प्रेजेंट डे पर सेल्वन की माँ सेल्वन से कहने लगती है कि बेटा मैंने काफ़ी जगह पर ढूंढ लिया, लेकिन ग्रेजुएशन वाली लड़की मिलती ही नहीं। सेल्वन कहने लगता है कि माँ अगर मैं शादी करूँगा तो ग्रेजुएट लड़की से ही करूँगा, अगर तुम्हें ढूंढना नहीं आता तो मैं खुद ढूंढ लूँगा। दूसरी तरफ कयल का दादा पेट दर्द की वजह से जाने माने एक डॉक्टर के पास जाता है। वो डॉक्टर कयल के दादा को चेकअप करते हुए कुछ टेस्ट करने के लिए कहता है मद्रास जाकर। दूसरे दिन कयल का मैनेजर कयल को अपने पास बुलाकर कहने लगता है कि कयल प्रमोशन लिस्ट आ चुकी है, अगर तुम भी प्रमोशन चाहती हो तो एक छोटा सा काम करना होगा। वो ये कि जो लोग हिंदी एग्ज़ाम लिखकर पास होंगे उन्हीं को प्रमोशन मिलेगा और पोस्टिंग है कलकत्ता। लेकिन कयल को ये हिंदी एग्ज़ाम लिखना बिल्कुल भी पसंद नहीं होता। कहने लगती है कि मुझे प्रमोशन वमोशन नहीं चाहिए, मैं इसी पोस्ट पर यहीं पर रहूंगी। सीन दोबारा थोड़ा सा फ्लैशबैक में जाने लगता है। जब कयल रंगनाथन को गांव से भगा दिया था उस वक्त सारे गांव वाले मिलकर कयल को बहुत सम्मानित करने लगते हैं कि जैसा इसने अपने गांव के लिए आज़ादी दिलवा दी। स्पीच देते हुए कयल कहने लगती है कि इस ज़मीन पर हिंदी ना लाने के लिए पता नहीं कितनों ने कुर्बानी दे दी, हम भी उनकी तरह लड़ेंगे, आंदोलन करेंगे, हमारा बस एक ही नारा है, हिंदी नहीं चलवे। गांव वाले भी यही नारा लगाने लगते हैं। दूसरी तरफ रंगनाथन अपने हायर ऑफिसर्स को लेटर्स पे लेटर लिख रहा होता है कि रंगा की पोस्टिंग दोबारा उसी गांव में डाल दिया जाए, ये वहां पर जाकर हिंदी सिखाएगा, लेकिन ऊपर से कोई भी ऑर्डर्स नहीं मिलते।
एक दिन जब कयल और सलवन किसी होटल में बीएफ कर रहे होते हैं, कयल से पूछने लगता है कि आजकल आप किस मुद्दे पर अपनी किताब लिख रहे हो। कयल कहने लगती है कि प्रेजेंटली मेरे दिमाग में कुछ भी आइडियाज नहीं है। सलवन कयल को आइडिया देने लगता है कि आजकल कम उम्र वाली लड़कियों की शादी हो रही है ना, इसके बारे में आप किताब लिखिए। तो कयल इस आइडिया को अप्लाई करने लगती है। उसके बाद जब कयल वापस अपने घर पर जाती है तो कयल के घर वाले लड़के वालों को अपने घर में बिठा के रखा होता है कयल की शादी के लिए। कयल इन सारे लोगों को डांट डपट कर वहां से भगा देती है। कयल का फादर कयल को बहुत डांटने लगता है कि हर रिश्ता तुम ठुकरा रही हो, ऐसे में तुम्हारी शादी नहीं होगी, अगर ऐसा ही करती रहोगी तो मैं एक दिन मर जाऊंगा। कयल भी कहने लगती है कि हमेशा तुम यही बात कहते हो, मर जाऊंगा मर जाऊंगा, लेकिन कभी मरते ही नहीं। बाद में कयल का दादा अपनी रिपोर्ट लेकर उस डॉक्टर के पास जाता है। रिपोर्ट्स को देखकर डॉक्टर कहने लगता है कि दादा आपके पेट में कैंसर है, इसका ट्रीटमेंट मद्रास में ही हो सकता है। लेकिन कयल का फादर ट्रीटमेंट करवाने से मना करने लगता है और उसी तरह बहुत दुखी होकर गुमसुम सा बैठने लगता है, किसी से भी ये बात शेयर नहीं करता। दो तीन दिन गुजरने के बाद सारी फैमिली वाले कयल के दादाजी के पास आकर पूछने लगते हैं कि दादाजी क्या हुआ आपको। तो कयल का दादा अपनी सच्चाई अपने फैमिली वालों को सुनाने लगता है कि इसके पेट में कैंसर है और ये ज़्यादा दिनों तक जिंदा नहीं रह पाएगा। कयल का फादर कहने लगता है कि पापा आप फिक्र मत करो, हम मद्रास जाकर आपका ट्रीटमेंट करवा लेंगे। कयल का दादा कहने लगता है मेरी बॉडी उस ट्रीटमेंट को सपोर्ट नहीं करेगी और वैसे भी मैं कितने दिनों तक जिंदा रहूंगा, बस मेरी तीन ख्वाहिशें हैं, उसमें से एक कयल की शादी को देखना होता है। यह सुनने के बाद कयल के होश ही उड़ जाते हैं, बहुत बड़ा झटका लगता है इसको। फाइनली अपने दादाजी की खुशी के लिए कयल मान जाती है शादी के लिए। इसके घर वाले काफ़ी सारे लड़कों की फ़ोटो कयल को दिखाने लगते हैं, लेकिन कयल को कोई भी लड़का पसंद नहीं आता। एक दिन कयल सलवन को होटल में बुलाकर इसे पूछने लगती है क्या हम दोनों शादी कर लें, क्योंकि कयल और सलवन के थॉट्स मिलते जुलते होते हैं, औरतों को रिस्पेक्ट करना, उनकी हक में बात करना। सलवन कुछ भी जवाब नहीं देता। दूसरी तरफ रंगा के दोस्त रंगा को समझाने लगते हैं, अरे रंगा, हायर ऑफिसर्स को लेटर्स लिखना बंद करो। रंगा कहने लगता है उस गांव की एक लड़की ने मुझे बहुत ही बदनाम किया, बेइज्जत किया, मैंने ठान लिया कि दोबारा मैं उसी गांव पर जाकर मैं काम करूंगा। दूसरे दिन कयल और सलवन बस स्टॉप पर मुलाकात करके सलवन कयल की किताब के बारे में बात करने लगता है। वाह, आपने तो किताब बहुत ही खूब लिखा, लेकिन उस किताब में थोड़ी सी गलतियां हैं। कयल कहने लगती है, अरे मैंने आपसे शादी की बात पूछी और आप किताब के बारे में बात कर रहे हो। उसी वक्त कयल का एक पुराना फ्रेंड कयल को देखकर पहचान कर इसके पास आकर बात करने लगता है, अपने दोस्तों के बारे में, अपनी शादी के बारे में बात करने लगता है। जब यह बंदा कयल से सेल्वन के बारे में पूछता है तो सेल्वन उस बंदे से कहने लगता है कि मैं कयल का होने वाला पति हूँ। यह सुनने के बाद कयल बहुत खुश होने लगती है कि सेल्वन ने इसके प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लिया। इस तरह से इन दोनों की लव जर्नी अच्छी खासी गुजरने लगती है। जब इन दोनों के प्यार के बारे में इनके घर वालों को पता चलती है तो शादी करने का डिसाइड कर लेते हैं।
पंडित जी को बुलाकर मुहूर्त फिक्स करने लगते हैं। इसी दरमियान में कयल बड़े लोगों के पैर छूने लगती है। पंडित कहने लगता है कि अपने होने वाले हस्बैंड के भी पैर छुओ। कयल कहने लगती है, अरे मैं क्यों छूऊंगी, मर्द और औरत इक्वल है, क्या मैं उसकी गुलाम हूँ जो उसके पैर पड़ूं? सेल्वन को भी इच्छा होती है कि कयल इसके पैर पड़े, लेकिन ऊपर से ये कहने लगता है कि पंडित जी इसकी कोई जरूरत नहीं है। खैर अब यहाँ पर सेल्वन की माँ मौजूद नहीं होती, क्योंकि सेल्वन का फादर इस दुनिया में नहीं होता ना, शुभ कामों में विधवा औरतों को नहीं बिठाते। तो कयल दोबारा सेल्वन को डांटने लगती है कि इस जमाने में भी ऐसे कौन करता है। तो सेल्वन अपनी माँ को अंदर बुलाता है। बाद में बातों ही बातों में कयल का फादर सेल्वन की माँ से दहेज के बारे में बात करने लगता है। सेल्वन को इच्छा होती है कि ये दहेज लें, लेकिन तभी कयल कहने लगती है कि दहेज के बलबूते पर मेरी शादी नहीं हो सकती। और उसी तरह सेल्वन को भी पसंद नहीं है दहेज लेना। सेल्वन की माँ कहने लगती है कि हमको तो दहेज वहेज नहीं चाहिए, बस मेरे बेटे की शादी हो जाए वही काफ़ी है। शादी का डेट फिक्स होने के बाद एक दिन कयल का फादर सेल्वन को पर्सनली बुलाकर दहेज में इसको एक बजाज बाइक देने लगता है। सेल्वन भी बहुत खुश होने लगता है, चलो दहेज में स्कूटर तो मिली। कयल से यही कहकर अपने स्कूटर में घुमाने लगता है कि मैंने इस स्कूटर को खरीदा। इस तरह से और कुछ दिन अच्छी तरह से गुजरने लगते हैं। एक दिन अलवेलु कयल और सेल्वन से मुलाकात करती है। सेल्वन से कहने लगती है कि कयल को प्रमोशन का ऑफर आया है, लेकिन इसके लिए कयल को हिंदी एग्जाम लिखना होगा। सेल्वन कहने लगता है कि अगर ये कलकत्ता चली जाएगी तो हमारी शादी कैसे होगी। कयल ने बहुत ही अच्छा डिसीजन लिया। दूसरी तरफ वो डॉक्टर कयल के दादाजी को चेकअप करने के लिए आता जाता रहता है। ये ऑब्जर्व करता है कि आजकल कयल के दादाजी की तबीयत में सुधार आया है। घर वाले यही सोचने लगते हैं कि कयल की शादी तय होने पर ही कयल के दादाजी की तबीयत सुधरने लगी है। अगर कयल की शादी हो जाएगी तो कयल के दादाजी बहुत खुश होंगे, इनकी आखिरी ख्वाहिश पूरी हो जाएगी। बाद में हम इनका ट्रीटमेंट भी करवा सकते हैं। एक दिन कयल का दादा सेल्वन से मुलाकात करके कहने लगता है कि बेटा कयल को थोड़ा गुस्सा ज़्यादा है, उसकी बातों का बुरा मत मानो तुम, जब मैं नहीं रहूँगा तो तुम्हें ही उसका ख्याल रखना होगा। सेल्वन भी यही कहने लगता है कि दादाजी आप बेफिक्र रहिए, मैं कयल से बहुत प्यार करता हूँ, उसकी अच्छे से केयर करूँगा। एक दिन जब कयल अपने बैंक में होती है तो इसके नाम से एक लेटर आता है। उस लेटर को पढ़ने के बाद कयल के तो होश ही उड़ जाते हैं। बगल वाली अलवेलु कयल से पूछने लगती है कि क्या हुआ, इस लेटर में ऐसा क्या है। कयल कहने लगती है, तुम जानती हो ना मैं किताबें लिखती हूँ और वो भी मेरा नाम छुपाकर मेल के नाम से। ये बात पब्लिशर्स को भी पता है, लेकिन किसी ने ये लेटर देकर मुझे धमकी दे रहा है कि किताबें लिखने वाला लड़का नहीं बल्कि लड़की है। अलवेलु कहने लगती है कि ये कोई जान पहचान वाला बंदा ही किया होगा, स्पेशली तुम्हारे बारे में बहुत ही अच्छी तरह से जानता है वो बंदा। कयल को सेल्वन पर ही शक होने लगता है और उसी तरह सेल्वन के हैंड राइटिंग से मैच करने लगती है। कयल अपना डाउट क्लियर करने के लिए सेल्वन के घर पर जाती है, जबकि सेल्वन अपने घर पर मौजूद नहीं होता। सेल्वन की माँ से कहने लगती है कि माँ जी, सेल्वन का बर्थडे आने वाला है ना, मैं उसके लिए कुछ किताबें गिफ्ट करना चाहती हूँ। इस तरह से सेल्वन के रूम में जाकर उसकी पर्सनल डायरी पढ़ने लगती है। डायरी को पढ़ने के बाद इसके तो और ही होश उड़ जाते हैं। अपनी डायरी में सेल्वन सारी बातें औरतों के खिलाफ ही लिखा होता है। मतलब कयल के सामने तो ये ऐसे बातें करने लगता है कि यह औरतों की बहुत रिस्पेक्ट करता है, उनके हक की बातें करता है, लेकिन इसका अंदर का चेहरा कुछ और ही होता है। और इसी तरह सेल्वन कयल से प्यार नहीं करता, इससे बहुत नफरत करते रहता है। लिखता है कि सारे लोगों के सामने इसने मेरी बहुत बेइज्जती की, एक बार शादी हो जाने दो, इसकी चर्बी मस्ती पैरों के नीचे डालकर चकनाचूर कर दूंगा। सारी बातें पढ़ने के बाद बेचारी कयल का दिल टूट जाता है। उसके बाद कयल यही बात अपने भाई और भाभी को आकर सुनाने लगती है। कयल की भाभी कहने लगती है कि ये सेल्वन तो बहुत बड़ा साइको निकला, ऐसे लोगों को मार देना चाहिए। कयल कहने लगती है कि भाई मैं इससे शादी नहीं करना चाहती, अगर एक बार शादी हो गई कि पता नहीं सेल्वन मेरे साथ क्या करेगा, मेरा क्या हाल करेगा। शेखर कहने लगता है कि कयल तुमको हमारे दादाजी के बारे में भी सोचना होगा, तुम्हारी शादी की बात सुनकर वो बहुत खुश है। कयल कहने लगती है कि मैं खुद दादाजी को सच बताऊंगी, वो मेरी बात मानेंगे। शेखर कयल को एक आइडिया देने लगता है कि कयल तुम वो हिंदी एग्जाम लिखकर कलकत्ता चली जाओ, तब सेल्वन ही तुमको ठुकरा देगा। कयल अपने भाई के आइडिया को फॉलो करने का डिसाइड कर लेती है। दूसरे दिन कयल अपने मैनेजर के पास जाकर कहने लगती है कि मैं इस हिंदी एग्जाम को लिखकर ट्रांसफर होंगी। बैंक मैनेजर एकदम से शॉक हो जाता है। बाद में कयल जो कुछ भी हुआ वो अलवेल को आकर सुनाने लगती है। अलवेल पूछने लगती है अगर तुम कलकत्ता जाने का डिसाइड भी कर लो तब भी सेल्वन तुमसे शादी करेगा तो तुम क्या करोगी? कयल कहने लगती है नहीं नहीं, वो ऐसा नहीं करेगा, उसके पास ईगो बहुत है, मुझे ठुकरा ही देगा वो। बाद में कयल और अलवेलू हिंदी लैंग्वेज को सीखने लगते हैं। तभी इन दोनों को अपने बैंक में काम करने वाले उस प्यून के बारे में याद आता है, तो उस बंदे से ये दोनों क्लासेस लेने लगते हैं, हिंदी सीखने लगते हैं। इसी दरमियान में एक दिन कयल को किसी स्कूल में इनवाइट किया जाता है। कुछ फंक्शन चल रहा होता है वहाँ पर, तो वहाँ के स्टूडेंट्स कयल के बारे में ही स्पीच देने लगते हैं कि कयल दीदी हिंदी लैंग्वेज के लिए आंदोलन कर रही है, उनसे हम इंस्पायर होना चाहिए। ये बातें सुनने के बाद कयल सोचने लगती है कि अगर गांव वालों को ये बात पता चलेगी कि मैं हिंदी लैंग्वेज एग्जाम लिखने वाली हूँ तो ये लोग मेरा क्या हाल करेंगे। उसी रात कयल की भाभी कयल के पास आकर कहने लगती है कि मैं एक लॉरी ड्राइवर को जानती हूँ, अगर उसे पाँच सौ रुपये दे दिया जाए तो वो सेल्वन को ठोकर मार देगा। कयल कहने लगती है अरे नहीं भाभी, इतनी दूर सोचने की कोई ज़रूरत नहीं, मैं वो हिंदी एग्जाम लिखकर ट्रांसफ़र हो जाऊंगी। इस तरह से धीरे धीरे कयल हिंदी लैंग्वेज को सीखती रहती है। अब इसी दरमियान में सेल्वन ये ऑब्जर्व करता है कि कयल इसको इग्नोर कर रही है, काफ़ी दिनों से इससे मुलाकात नहीं की। एक दिन कयल अपने भाई और भाभी के पास आकर कहने लगती है कि एग्ज़ाम का डेट नज़दीक आने वाला है और मैंने अभी तक हिंदी लैंग्वेज नहीं सीखा, मुझे लगता है कि मेरी शादी उस सेल्वन से हो जाएगी भैया, मैं फेल हो जाऊंगी।
शंकर कहने लगता है, कयल एक काम करते हैं, दूसरे बंदे के हाथ वो एग्जाम लिखवाएंगे। इसी बातों ही बातों में तभी कयल का फादर इनके पास आकर कहने लगता है कि तुम्हारे दादाजी को चक्कर आकर नीचे गिर गए। तो ये सारे लोग फटाफट से कयल के दादाजी को हॉस्पिटल ले जाते हैं। अब ये बात पता नहीं सेल्वन को कैसे पता लग जाती है, वो हॉस्पिटल पर आता है। कयल के फादर से कहने लगता है कि अंकल जी फटाफट से हम दोनों की शादी करवा दीजिए, तभी दादाजी की तबीयत ठीक हो जाएगी। घर वापस आने के बाद कयल ये डिसाइड कर लेती है कि ये एग्ज़ाम अपने बैंक के क्लर्क से लिखवाएगी। उस एग्ज़ाम में मदद करने के लिए कयल का भाई दो लोगों को कयल के सामने लाता है। बहुत ही पक्का प्लानिंग कर लेते हैं ये लोग। सो फाइनली एग्जाम के दिन कयल एग्जाम लिखने के लिए जाती है। कयल खिड़की के पास बैठी होती है। वो दो बंदे खिड़की के पास आकर कयल का पेपर लेकर उस क्लर्क को देने लगते हैं। जब वो क्लर्क एग्जाम लिख देता है तो वो पेपर कयल को लाकर दे देते हैं। अब ये सारी चीजें सेल्वन अपनी आंखों से देखते रहता है कि कयल हिंदी एग्जाम लिख रही है बिना मुझे पूछे। बाद में सेल्वन कयल से मुलाकात करके कहने लगता है कि तुमने क्यों वो एग्जाम लिखा, तुम्हें तो पसंद नहीं था ना प्रमोशन हासिल करना, और तुमको हिंदी भी पसंद नहीं। अगर तुम कलकत्ता चली जाओगी तो हमारी शादी का क्या, तुम्हारे दादाजी का तबीयत का क्या होगा। कयल कहने लगती है कि मुझे प्रमोशन चाहिए और इस आंदोलन के बारे में मैं गाँव वालों से कुछ बात कर लूंगी। इस तरह से उल्टा सेल्वन पर झगड़ा करने लगती है। सेल्वन घर वापस आकर जब अपनी डायरी लिख रहा होता है तो सेल्वन की माँ सेल्वन के पास आकर उस दिन के बारे में बताने लगती है कि एक दिन वो लड़की कयल हमारे घर पर आई थी, तुम्हें कुछ गिफ्ट देना चाहती थी, तुम्हारे कमरे में गई। यह सुनने के बाद सेल्वन शौक में रह जाता है। अपनी माँ को ही धक्का देते हुए कहने लगता है, अरे माँ ये बात तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताई, लगता है उसने मेरी डायरी पढ़ ली। दूसरी तरफ रंगा को ये खुशखबरी मिलती है कि ये दोबारा कयल के गांव पर जाकर काम करे, लेकिन अपॉइंटमेंट लेटर में एक और कंडीशन भी होती है कि रंगा उस गांव के बड़े लोगों से परमिशन लेनी होगी गांव वालों को हिंदी सिखाने के लिए, वहां पर काम करने के लिए। यहाँ पर एक और बात यह है कि रंगा को ऑलरेडी पता होता है कि कयल ने हिंदी एग्जाम को लिखा, सेल्वन इसको बता चुका होता है। खैर फाइनली कुछ दिनों के बाद शादी का दिन आ ही जाता है। कयल यही सोचने लगती है कि इतना मेहनत करने के बावजूद भी मेरी शादी हो रही है। खैर जब सारी तैयारियां हो जाती है तो दूल्हा नजर नहीं आता। सारे लोग सेल्वन को ढूंढते रहते हैं। अब उस जमाने में तो स्मार्टफोन वगैरह नहीं थे ना। बात यह है कि कयल और उसके भैया भाभी मिलकर उन दोनों बंदों के जरिए से सेल्वन को किडनैप कर चुके होते हैं। इसके हाथ पैर बांधकर किसी रूम में लॉक कर देते हैं। अब सेल्वन को लॉक करने में सेल्वन की माँ भी इनकी मदद करती है, लेकिन थोड़ी देर के बाद सेल्वन किसी भी तरह से शादी के मंडप के पास पहुंच जाता है। शादी के दरमियान रंगा शादी के पास आकर कयल के दादाजी से कयल की सच्चाई बताने लगता है। क्या आपको कयल ने यह नहीं बताया कि कयल हिंदी लैंग्वेज को लिखा, क्या कयल हिंदी एग्जाम को लिखा? अगर ये बात गांव वालों को पता चलेगी तो ये शादी रुक जाएगी।
कयल का दादा पूछने लगता है कि आखिरकार तुमको क्या चाहिए। रंगा कहने लगता है कि मुझे आप लोगों से परमिशन चाहिए इस गांव में काम करने के लिए। तो कयल का दादा परमिशन दे देता है। बाद में जब सेल्वन कयल के गले में मंगलसूत्र पहनाने लगता है तो कयल मंगलसूत्र नहीं पहनती। रंगा से कहने लगती है कि मैं तुमको इस गांव में नहीं रहने दूंगी, मैं दोबारा अपना आंदोलन स्टार्ट करूंगी। रंगा सारे गांव वालों को सच बता ही देता है कि कयल ने हिंदी एग्जाम लिखा, गांव वालों को बेवकूफ़ बनाया। कयल समझाने लगती है कि मैं सिर्फ प्रमोशन हासिल करने के लिए ही हिंदी एग्जाम लिखा, इसमें गलत क्या है। रंगा से भी कहने लगती है कि मैं हिंदी लैंग्वेज के खिलाफ नहीं हूँ, लेकिन ज़बरदस्ती किसी को हिंदी सिखाना ये गलत बात है। और एक और सच भी बताने लगती है क्या मैंने इस एग्ज़ाम को प्रमोशन के लिए नहीं लिखा, मैं इस शादी को रोकना चाहती थी, प्रमोशन हासिल करके कलकत्ता जाने का डिसाइड कर लिया मैंने। सेल्वन पूछने लगता है, अरे कयल ये तुम क्या कह रही हो, क्या तुम्हें मुझसे प्यार नहीं? कयल कहने लगती है कि मैं तुम्हारी सच्चाई जान चुकी हूँ। कयल का दादा कहने लगता है, नहीं बेटा ऐसा नहीं कहते, ये शादी होने पर ही मैं खुश रहूंगा। कयल कहने लगती है, क्या दादाजी आप भी मुझ पर ज़बरदस्ती करने लगे। इस तरह से समझाने पर कयल का दादा कहने लगता है, मुझे माफ़ कर दो बेटा, मैं थोड़ी देर के लिए सेल्फिश हो गया था। उसी वक्त वो डॉक्टर सारे लोगों से कहने लगता है कि कयल के दादाजी को कोई कैंसर वैंसर नहीं है, हॉस्पिटल में रिपोर्ट्स चेंज हो गए। खैर ये सब कुछ होने के बाद जब कयल किसी बस स्टॉप पर बैठी होती है तो कयल के पास एक बंदा आता है। पांडियन नाम के एक बंदे के बारे में पूछने लगता है। ये पांडियन और कोई नहीं, कयल का बुक वाला नेम होता है। ये बंदा कयल की किताबों की बहुत तारीफ करने लगता है। कयल कहने लगती है, उस किताबों को मैंने ही लिखा, वो बंदा नहीं बंदी है। आया हुआ बंदा और कोई नहीं कमल हसन होता है, जो कयल की किताबों को लेकर फिल्म बनाना चाहता है। इस तरह से ये मूवी यहाँ पर दी एंड होने लगती है। तो मूवी कैसे लगी कमेंट करके बताना ज़रूर। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक take care, bye bye, see you soon.